Aamar Jamal चीते छा गया यार, छा गया। सल्यूट यार, सल्यूट। ऑस्ट्रेलिया की सरजमीन पर इतनी ज़बरदस्त किस्म की परफॉर्मेंस यार, दिल खुश कर दिया, दिल खुश कर दिया। वो ऑस्ट्रेलिया जिसका मैं सोच कर बैठा था कि ऑस्ट्रेलिया हम के ऊपर, हमारे ऊपर पचास रन चढ़ा देगा, लेकिन चौदह रन अभी ऑस्ट्रेलिया के ऊपर रहते हैं यार, चौदह की हम लीड ले चुके हैं। इतनी ज़बरदस्त बॉलिंग, इतनी ब्रिलियंट बॉलिंग। अभी मेरी पिछली वीडियो एडिट नहीं हुई और दूसरी शूट करनी पड़ रही है कि पाकिस्तान ने आखिरी पांच विकेटें दस रन के मार्जिन के अंदर ले ली हैं। 289 पर छठी विकेट गिरती है, एलेक्स एलेक्स कैरी आउट होते हैं, हमारे साजिद भाई विकेट लेते हैं और उसके बाद चाय का वक्फा आ जाता है और चाय के वक्फे के बाद Aamar Jamal आते हैं और 10 बॉलों के अंदर अंदर ऑस्ट्रेलिया की चारों विकेटें ले उठते हैं। और इतनी ज़बरदस्त बॉलिंग, पर्थ के टेस्ट मुकाबले में छः विकेटें लेते हैं, मेलबोर्न के ग्राउंड पे पाँच विकेटें और आज फिर आज फिर छः विकेटें यार। सल्यूट सल्यूट, 15 प्लस विकेटें, 125 प्लस रन्स और इसी टेस्ट मैच में पहली इनिंग्स में 82 रन्स 70 97 बॉलों पर 84 के स्ट्राइक रेट से, मतलब बैटिंग से भी बॉलिंग से भी क्या ऑलराउंडर मिला यार। हम तो राणा बेन स्टोक्स फ़हीम अशरफ के पीछे पागल थे, ये तो भाई ये अलग चीज़ है, ये अलग चीज़ है। ऑस्ट्रेलिया की सरजमीन पर इस तरह की डोमिनेंस, वो भी ऑलराउंडर की, विद the ball भी विद the bat he, fearless outstanding, बहुत कम देखा है, बहुत कम देखा है। इतनी आउटस्टैंडिंग किस्म की क्रिकेट खेल रहा है, इतनी आउटस्टैंडिंग किस्म की बॉलिंग करवा रहा है। पाकिस्तान के पास नादिर मौका है कि सिडनी के ग्राउंड में डोमिनेट करके 28 साल पहले जो नहीं हो सका, 28 साल पहले हुआ था, वो अब दोबारा कर दें भाई। अट्ठाईस साल पहले हम ऑस्ट्रेलिया में टेस्ट मैच जीते थे, अब दोबारा फिर जितवा दो भाई, जितवा दो। अब देख लो बल्लेबाजों बस आप पर है, अब बॉलर तो अपना काम कर रहे हैं। ऑस्ट्रेलिया को हमने 300 नहीं बनाने दिया, 299 पर पकड़ लिया यार, इससे बड़ी क्या बात हो सकती है। Aamir Jamal you beauty, Aamir Jamal यार इतनी ज़बरदस्त परफॉर्मेंस, इतनी आउटस्टैंडिंग वेल डिजर्विंग प्लेयर है यार। इस सीरीज़ में किसी ने अच्छा परफॉर्म किया वो Aamir Jamal one of them, one of them मैं कहता हूँ। इतनी आउटस्टैंडिंग किस्म की परफॉर्मेंस। और पाकिस्तान इस वक्त अगर इस मैच की सूरत हाल पर नज़र डालें, मिचेल मार्श ठीक है 54 रन उसने बना दिए हैं, मतलब कि सात रन पर उसका कैच ड्रॉप हुआ, 47 रन अभी भी हमें अजाफी पड़े हैं। साइम अयूब चले जो हो गया सो हो गया, अब नई उम्मीद के साथ तेरह रन चौदह चौदह रन आपने अभी ऑस्ट्रेलिया के ऊपर पहले लीड रख लिया है। अब पूरा सेशन पड़ा हुआ है, मतलब कि सात सेशन पड़े हुए हैं और एक ये सेशन है, अगले दो दिन है, आज तीसरा दिन है, तो it means के काफ़ी ज़्यादा ओवर्स पड़े हुए हैं। दो दिन में आप कह सकते हैं 180 ओवर्स, तो ये मैच जो है वो पाँचवें दिन तक तो जाएगा। अब डिफेंसिव अप्रोच नहीं अपनानी, अब अग्रेसिव। साइम अयूब को अब अपना कमाल दिखाना होगा। साइम अयूब को इधर सत्तर अस्सी तेज़ रन्स बनाने होंगे। अब्दुल्ला शफीक को भी आज कम से कम इस सेशन में सत्तर से अस्सी रन बनाकर ऑस्ट्रेलिया की सौ से ऊपर ले जाएँ। चौदह रन पहले ही हैं, अगर ये हो जाता है फिर तो आउटस्टैंडिंग हो जाएगा भाई। फिर चौथे दिन आकर मारदार करें, साढ़े तीन सौ तक ऑस्ट्रेलिया को टारगेट दे दें, ऑस्ट्रेलिया नहीं बना पाएगा। ढाई सौ प्लस भी अगर आप दे देते हैं ना, ये सिडना का सिडनी का ग्राउंड है, ऑस्ट्रेलिया वैसे ही डरा हुआ है। मैं कल का कह रहा हूँ कि ऑस्ट्रेलिया स्लो खेल रहा है, बहुत स्लो खेल रहा है। आप इससे अंदाज़ा लगा लें कि 110 ओवर्स आलमोस्ट खेल गया, 109 ओवर्स खेल गया, अभी भी हमसे कम है, अभी भी हमसे चौदह रन कम बनाए, हमने सिर्फ 77 ओवर्स खेले थे, 313 रन बनाए थे। तो मतलब ऑस्ट्रेलिया हमसे बहुत स्लो डर डर के खेल रहा है। हमने सिडनी में डोमिनेट किया है, कमेंटेटर चीख चीख कर कह रहे हैं कि इतना आउटस्टैंडिंग किस्म की पाकिस्तानी बॉलिंग है, इतनी आउटस्टैंडिंग किस्म पाकिस्तान अपनी बॉलिंग करवा रहा है, पाकिस्तान ऑस्ट्रेलिया को बून के रख रहा है, पाकिस्तान रन्स नहीं दे रहा। ये कमेंटेटर कह रहे हैं, कमेंटेटर न्यूट्रल होते हैं, कमेंटेटर ऑस्ट्रेलिया के सारे बैठे हुए हैं, आप इससे अंदाज़ा लगा लें। हाँ हाँ इस मैच में मुझे थोड़ा सा इंप्रेस नहीं किया तो वो हसन अली ने नहीं किया, विद the bat भी वो फ्लॉप हो गया, विद the ball भी वो विकेट नहीं ले पा रहा। बॉलिंग तो वैसे अच्छी की है, इक्यानवे सिर्फ ऑलमोस्ट 2.9 का दिया है, लेकिन विकेट लेस रहा है। लेकिन Aamar Jamal ने वो सारा काम तमाम कर दिया। लेकिन मुझे ये अभी तक स्टिल यकीन नहीं आ रहा कि ऑस्ट्रेलिया जैसी टीम जिसमें पैट कमिंस, हालांकि एक और मेरे पास स्टैट है, पैट कमिंस को 20 बॉलें की हैं Aamar Jamal ने और सिर्फ आठ रन दिए और चार दफ़ा आउट किया इस सीरीज़ में। <laughs> तो दो का एवरेज, इतना आउटस्टैंडिंग पैट कमिंस को तो भाई Aamar Jamal ने पकड़ा हुआ है कि कैप्टन साहब आप तो इधर आए, आपको नहीं छोड़ेंगे, आप हमारे बाबर आजम को पकड़ते हैं, मैं आपको नहीं छोड़ूंगा। मैं खुद हैरान हूँ कि बीस बॉलों में चार दफ़ा पकड़ लिया हुआ है, वो बाबर को तीन दफ़ा पकड़ के बैठा तो इसने चार दफ़ा पकड़ के हिसाब बराबर, हम किसी का हिसाब नहीं रखते। लेकिन मेरा आज दिल खुश है कि ऑस्ट्रेलिया, मैं सोच रहा था कि कोई भी एक इनिंग ऐसी नहीं हुई जिसमें पाकिस्तान ने ऑस्ट्रेलिया से ज़्यादा रन बनाए हों, और इस दफ़ा हो चुका है। मुझे इस दफ़ा भी, हमें किसी को भी नहीं उम्मीद थी यार, चौबीस रन रहते थे, अभी ऑस्ट्रेलिया के पांच खिलाड़ी रहते थे, तो आप नहीं सोच सकते कि भाई ऑस्ट्रेलिया इतनी जल्दी आउट हो जाएगा। अभी चौदह रन की आपको लीड मिल चुकी है। Best wish you all the best Saim Ayub, wish you all the best Abdullah Shafique. Saim Ayub साहब दो कैचेस छोड़े हैं, अब उसका खमियाजा जो हमें भुगतना ना पड़े, आप रन बना दीजिएगा ताकि ये जो मिस्टेक है ये काबू आ जाए। अब्दुल्ला शफीक पिछले मैच का कर्जा जो है ना वो इस दफ़ा दे दीजिएगा।